कि नहीं है तो रियल्ट में जाके आपको रियल्ट आपको आउटपुट पेरामिटर लेना पड़ेगा एपलाई एड इसको यस कर देंगे यस करकी यह मॉडिफाई करेगा अपने आपको देना मैं रूटीन में जाएंगे देखे राइट साइड में आ गया है अब यहां पर मेरे को पांच वैली को एड़ करके रियल्ट मिलेगा तो आप यहां पर कोई डिफाइन कर सकते हैं जैसे कैलकुलेशन फर्स के नाम का मैं चाहता हूं कि एक ब्लॉक बने तो मैंने फर्स ले लिया और इसको आपको डिफाइन करना पड़ेगा नियू कैल यह वाइड डिफ लगा हुआ कर दिया और यहां पर सारे डे टा मैंने इंटर्नल बना लिये मैंने यह में यह उसके बाद मैं यहां से रियल फॉर ले ले रहा हूं इसके बाद यह भी मेरा real हो गया उसके बाद यहां से एक और data real 5, यह भी data type आप real कर लीजे, एक और real लेजे क्योंकि सारी values real है मेरे, तो मैंने real नाम के tag बना दिया सारे real data, अब यहां पर आप क्या करेंगे values में जाके जो tag बनाए है real वो सारे ले लिजिए क्योंकि आप online value edit कर सकते है real second आप ले लिजिए इसके बाद यहां से आप value third के लिए आप एक real tag क्योंकि इसके लिए real tag चाहिए आपको क्योंकि यह points में value लेगा real 4 हो गया और यहां से real 5 आप ले लिजिए और result आवारा real 6 पे आप ले सकते हैं इतना करने के बाद आप इसको define कर लिजिए क्योंकि आपको define भी इसको करना पड़ेगा एक वार यहां पर logic में देख लिजिए logic में हमारा सारा सही है उसके बाद आप यहां से मैं उसमें चले जाएंगे तो यहां पर देखेंगे तो यह calculation define है यहां पर अभी भी यह cross आ रहा है means यहां पर कोई ना कोई error अभी available है तो error देखने के लिए आप क्या करेंगे एक वार चाहें तो एक input आप यहां से implement कर सकते हैं एक input आप चाहते हैं कि जैसे input प्रैस हो तो मेरी calculation यहां पर आ जाए तो यहां से input ले लिजिए एक वार चेक कर लिजिए दैन उसके बाद आप compile करके चेक कर लेंगे कोई error है या न calculation involved operator tag operator tag क्या है कि यहां पर cal space मैंने दिया हुआ है space कभी नहीं आएगा इस तरीके से ले लिजिए दैन यहां पर फिस से define कर लिजिए और create करेंगे देखे error चलागे इवन आप यह भी नहीं रहेगा button भी नहीं रहेगा तो भी error नहीं आएगे तो अब हमारा section ready है आप यहां से इसको download कर लिजिए और download करने के बाद आप online में value feed करेंगे जैसे input press करेंगे 5 values add होके आपके पास आजाएंगे यानि सारी values आपके पास add होके result आपके पास आजाएगा तो कोई भी value हो सकती है round of integer double integer real point value कोई भी value आप addition करा सकते हैं इस तरीके से मैंने एक by default एक addition यानि 5 values को add करने का एक instruction लिया 10.1 मैंने यहां से value लिए 10.1 एक और value लिए यानि सारी value मैंने 10.1 ले लिए जिससे कि आपको थोड़ा सा clear हो जाएगा तो 10.1 मतलब realt क्या आना चाहिए 10.5 यानि 50.5 आना चाहिए जैसी मैं यह input प्रेस करूंगा और यहां से force सारे on कर दीजे इनेबल कर दीजे तो आप देखेंगे total year 50.5 आ गया आप जैसे input यहां से press करेंगे देखें एडिशन होके यहां पर 2 आ गया यहां से 0.1 ले लिजे सभी में value 0.1 आपके पास सारी value 0.1 की 0.1 सारे add करके आप देखें सारा realt आपके पास proper तरीके से आएगा यह देखें 0.5 आ गया एक तरीके से मैंने एक add-on instruction बनाया जो की 5 values को add करने का तो अपने एसाब से हम इस तरीके की instruction यूज कर लेते हैं और implement कर लेते हैं तो hope आपको मेरा यह video भी पसंद आया होगा और आपको definitely add-on instructions करना आपको clear हो गया होगा तरीके से मैं add-on instructions create करते हैं और उसका implement करते हैं यूज करते हैं प्रोग्राम में काफी ज्यादा यूज होता है क्योंकि यह user defined instruction है और हम इसका use काफी ज्यादा करते हैं तो अब आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा मेरे वीडियो को like करें subscribe करें और आगे भी वीडियो के लिए लगाता है चैनल को follow करते रहें तो thanks for watching my videos